बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त एक बड़ी खबर के साथ और बड़ी खबर रायपुर से, जहां शराब घोटाला मामले में ED की बड़ी कार्रवाई हुई है। ED ने आरोपी anil tuteja की संपत्ति अटैच कर ली है। anwar dhebar की संपत्ति भी ED ने अटैच कर ली है। दो सौ पांच दशमलव चार नौ करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच की गई है। आरोपियों की अठारह चल और एक सौ इकसठ अचल संपत्ति अटैच की गई है। शराब घोटाला मामले में दोनों आरोपी जेल में बंद हैं। रायपुर मेयर के भाई हैं anwar dhebar, रायपुर के मेयर हैं एजाज ढेबर, उनके भाई हैं anwar dhebar. नीलेश त्रिपाठी मेरे सहयोगी इस वक्त इस बड़ी खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। नीलेश, विस्तार से बताएं क्या खबर। नीलेश, आपको मेरी आवाज आ रही है? नीलेश के पास हम आपको लिए चलेंगे, लेकिन इस वक्त एक बड़ी खबर है और बड़ी खबर आ रही है शराब घोटाला मामले से जुड़ी हुई। ED ने बड़ी कार्रवाई की है। ED ने आरोपियों की संपत्ति अटैच की है। anil tuteja और anwar dhebar की संपत्ति अटैच की है और दो सौ पांच, साढ़े, दो सौ पांच करोड़ के आसपास ये पूरी संपत्ति है, जिसमें अठारह चल और एक सौ इकसठ अचल संपत्ति है। और इस तरह से कांग्रेस के अगर लिहाज से आप देखें तो बहुत बड़ा झटका, क्योंकि anwar dhebar Raipur मेयर एजाज ढेबर के भाई हैं। नीलेश इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं रायपुर से। नीलेश, विस्तार से बताएं पूरी खबर। तो रायपुर के मेयर हैं एजाज ढेबर, उनके भाई anwar dhebar और इसके साथ साथ anil tuteja की संपत्ति ED ने अटैच कर ली है। दोनों ही शराब घोटाला मामले में ये, ये कार्रवाई दोनों के खिलाफ की गई है। तो बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, शराब घोटाला मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई की है। Enforcement Directorate ने anwar dhebar की संपत्ति अटैच की है, साथ ही anil tuteja की संपत्ति भी अटैच कर ली गई है। दोनों की संपत्ति कुल मिलाकर करीब करीब दो सौ पांच करोड़ से ज्यादा की संपत्ति बताई जा रही है। आरोपियों की अठारह चल एक सौ इकसठ अचल संपत्तियों को अटैच किया गया है ED की तरफ से। तो ये बड़ी कार्रवाई है और आपको बता दें इस लिहाज से बहुत अहम है क्योंकि रायपुर में अभी लोकसभा चुनाव होना है और तीसरे चरण के चुनाव से पहले ED ने यह बड़ी कार्रवाई की है। ऐसे में अब बीजेपी कांग्रेस पर हमलावर रहेगी और कांग्रेस को इस पर सफाई जाहिर बात है देनी पड़ेगी। तो बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, शराब घोटाला मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई की है। नीलेश त्रिपाठी मेरे सहयोगी इस वक्त इस बड़ी खबर पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नीलेश, विस्तार से बताएं पूरी खबर।
तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको रायपुर से बता रहे हैं और बड़ी खबर आ रही है, शराब घोटाला केस में ED ने बड़ी कार्रवाई की है।